तो गाइस अगर आपका भी instagram पर अचानक से व्यूज़ डाउन हो गया है, पहले आपका अच्छा खासा व्यूज़ आता था लेकिन अचानक से आपका व्यूज़ डाउन हो गया है, साथ में आपके अकाउंट का रीच और व्यूज़ दोनों डाउन जा रहा है, आप अपना वीडियो अच्छे से अपलोड कर रहे हो, हर एक सेटिंग को अच्छे से फॉलो कर रहे हो, सब कुछ बढ़िया कर रहे हो, लेकिन उसके बाद भी आपका रीच और व्यूज़ डाउन जा रहा है। तो आज हम इसी प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपका भी instagram पर व्यूज़ डाउन जा रहा है तो मैं आपके लिए तीन ऐसे मिस्टेक्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसकी वजह से आपका व्यूज़ डाउन जा रहा है। सबसे पहले हम जानने वाले हैं थर्ड मिस्टेक जो अक्सर लोग ज़्यादा तरीके से करते हैं। तो जो तीसरा मिस्टेक है ना, आपको कभी भी अपने अकाउंट पर नहीं करना चाहिए। मैंने देखा है काफ़ी सारे लोग वीडियोस को अपलोड करने के बाद अपना खुद का वीडियो वो प्ले कर कर देखते हैं। ध्यान दें, कभी भी instagram पर वीडियो अपलोड करने के बाद आपको अपना वीडियो खुद से प्ले नहीं करना है, अपने वीडियो पर खुद से Comment नहीं करना है और साथ में आपका वीडियो किसी और को खुद से शेयर नहीं करना है। इस चीज़ का आपको खास करके ध्यान रखना है। मैंने काफ़ी सारे लोगों को देखा है जो खुद का वीडियो खुद से देखते हैं, दिन में पाँच पाँच बार, चार चार बार देख लेते हैं और भी ज़्यादा बार देख लेते हैं। तो खास करके ध्यान रखिएगा, अपलोड करने के बाद instagram चलाओ लेकिन अपना वीडियो ना देखो। अब यहाँ पे जो सेकंड वाला मिस्टेक है ना, वो तो 95% लोग करते ही करते हैं। जब भी वो अपने वीडियोस को अपलोड करने जाते हैं तो यहाँ पे देखिएगा, मैं आपके लिए आसान तरीके से बताने वाला हूँ। आपने काफ़ी सारे लोगों को देखा होगा जो कैप्शन होता है ना, कैप्शन में डायरेक्टली वो हैशटैग डाल देते हैं, लेकिन ज़्यादा तरीके से आपको कैप्शन में हैशटैग कभी भी नहीं डालना चाहिए। कैप्शन दिया जाता है सिर्फ अपने वीडियो से रिलेटेड कुछ यहाँ पे कीवर्ड डालने के लिए। तो आपको अपने वीडियो से रिलेटेड कुछ टेक्स्ट यहाँ पे डालना है या फिर आप इमोजी डाल देना। कभी भी कैप्शन में आप हैशटैग मत डालिएगा, आपको हैशटैग डालना है थोड़ा नीचे स्वाइप अप कीजिएगा और यहाँ पे आप हैशटैग पे क्लिक कर कर हैशटैग लगाइएगा। अब देखो जो सबसे बड़ा वाला मिस्टेक है ना वो यही है। काफ़ी सारे लोग हैशटैग लगाते हैं, पंद्रह बीस हैशटैग लगाते हैं, मैंने देखा है भाई इक्कीस इक्कीस हैशटैग लगाते हैं। मैंने इस पर काफ़ी ज़्यादा research किया है और जो मुझे पता चला है ना भाई, पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। आपको सिर्फ तीन से चार हैशटैग लगाना है। अगर आप पंद्रह बीस इक्कीस हैशटैग लगाते हो तो क्या होता है, आपका जो रीच है ना इसी कारण डाउन जा रहा है। आपने देखा होगा आप काफ़ी सारे हैशटैग का यूज करते हैं। आपको सिर्फ चार से पाँच हैशटैग से ज़्यादा कभी भी हैशटैग नहीं लगाना चाहिए। ट्रेंडिंग हैशटैग लगाओ, चार या पाँच लगाओ, अपनी वीडियो से रिलेटेड लगाओ। अगर आप ज़्यादा हैशटैग लगाते हो तो वहाँ पे एक प्रॉब्लम आता है। instagram पर अक्सर हैशटैग जो होते हैं ना वो बैन होते रहते हैं। अगर आपका एक भी बैन वाला हैशटैग आ गया ना तो पूरे अकाउंट का रीच डाउन हो जाएगा। तो इस चीज़ का खास करके ध्यान रखिएगा। अब देखो जो फर्स्ट मिस्टेक है ना, वैसे तो नया नया है लेकिन नए क्रिएटर इसको ज़्यादा करते हैं। आपने देखा होगा instagram पर अभी अभी एक नया फीचर आया हुआ है मेड विथ एआई वाला। तो मेड विथ एआई वाला जो है ना आपको हमेशा इनेबल नहीं करना है। आपका अगर एआई वाला कंटेंट है, आपने एआई का यूज किया है तो आप इसको इनेबल कीजिएगा। अगर आपका एक ओरिजिनल कंटेंट है, आपने एआई का यूज नहीं किया है तो आप इसको ऑफ ही रखिएगा। साथ में यहाँ पे जो मोर ऑप्शन है ना उसमें अपलोड इट हाईएस्ट क्वालिटी जो है ना आपको हमेशा इनेबल रखना है। आपका वीडियो कितना भी हाई क्वालिटी का हो, अगर आपने हाईएस्ट क्वालिटी को ऑफ किया हुआ है ना तो भाई आपका जो वीडियो है ना वो लो क्वालिटी में ही अपलोड होगा। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, अपलोड इट हाईएस्ट क्वालिटी जो है ना आपको हमेशा इनेबल ही रखना है। आपको जितना हो सकता है अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट देना है। आपको हाईएस्ट क्वालिटी का वीडियो एडिट करना है, हाई क्वालिटी का वीडियो एक्सपोर्ट करना है और आपको हाईएस्ट क्वालिटी को हमेशा इनेबल करना है। ज़्यादा कोलैबोरेशन नहीं करना है और ज़्यादा हैशटैग का यूज नहीं करना है।
वीडियो अपलोड करने के बाद अपना वीडियो खुद से कभी भी प्ले नहीं करना है, कभी भी अपना वीडियो खुद से शेयर नहीं करना है। इसके अलावा और भी काफ़ी छोटे छोटे रीजन्स हैं, जैसे कि कभी भी आपको गलत शब्द का प्रयोग नहीं करना है अपने कंटेंट में, कमेंट में, चैट पर या फिर अपनी स्टोरी पर। जितना अच्छा आप कंटेंट बनाते हो उतना अच्छा आपको भी बनकर रहना पड़ेगा, उतना ही अच्छा आप क्रिएटर बनोगे। तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। बाकी और समय समय के साथ मैं सब कुछ बताता रहूँगा, सब्सक्राइब कर लो। बाकी फिर बाय।